नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Kisan advice पर। किसान भाइयों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि बकरी पालन पर 50 लाख का लोन कैसे ले सकते हैं और ऑनलाइन आवेदन कैसे करें। तो चलिए दोस्तों, अभी तक अपने YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलते हैं वीडियो की ओर। भारत एक कृषि प्रधान देश है जिसमें अधिकांश जनसंख्या गांवों में रहती है। सरकार समय समय पर किसानों के लिए कई कल्याणकारी योजनाएं भी लेकर आती है। हाल ही में राजस्थान सरकार ने बकरी पालन योजना शुरू की है। इस योजना के तहत सरकार 50 लाख रुपए तक का ऋण उपलब्ध कराएगी। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे बकरी पालन योजना क्या है, बकरी पालन योजना का उद्देश्य क्या है, इस पर कितनी subsidy मिलती है, बकरी बकरी पालन ऋण की ब्याज कितना होगा, बकरी पालन योजना में कौन कौन से दस्तावेज चाहिए होंगे और इस योजना को आवेदन कैसे करना है। तो किसान भाइयों, चलते हैं बकरी पालन योजना क्या है। तो राजस्थान सरकार की एक प्रमुख योजना है बकरी पालन योजना। इस योजना के अंतर्गत पशुपालकों को बकरी पालन के लिए 50 लाख रुपए तक का ऋण उपलब्ध कराया जा रहा है। इस योजना में ग्रामीण क्षेत्रों में स्वरोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए महत्वपूर्ण है। इसके जरिए आप बकरी पालन के लिए छोटे से लेकर बड़े स्तर तक के लिए ऋण प्राप्त कर सकते हैं। इस योजना के कई राज्यों में प्रचलित हैं। इन कुछ राज्यों में बकरी पालन के लिए उपलब्ध किए जाने वाले ऋण पर 50 परसेंट तक की subsidy भी उपलब्ध करवाई जाती है। पर बकरी पालन योजना का उद्देश्य की बात करें तो बकरी पालन को बढ़ावा देना है, राज्य में रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाना, पशुपालक किसानों की आय में वृद्धि करना, राज्य में बेरोजगारी दर में खामी लाना। बकरी पालन योजना की subsidy की बात करें तो बकरी पालन योजना में दिए जाने वाले ऋण पर राज्य सरकार द्वारा subsidy प्रदान की जाती है। यह subsidy सभी राज्यों की अलग अलग हो सकती है। राजस्थान सरकार की तरफ से 50 परसेंट की subsidy प्रदान की जाती है तो वहीं हरियाणा सरकार द्वारा 80 से 90 प्रतिशत subsidy प्रदान कर रही है। इस प्रकार अगर आप इस योजना के माध्यम से ऋण प्राप्त करते हैं तो आपको कुल ऋण राशि का 50 प्रतिशत या 10 प्रतिशत जमा करवाना होगा। बकरी पालन ऋण की ब्याज कितना होगा तो इस योजना के अंतर्गत जो ऋण प्रदान किया जाता है उस पर आप ग्यारह दशमलव छः प्रतिशत ब्याज लगाया जाता है। इस योजना को कोलेट्रल फ्री ऋण कहा जाता है, अर्थात इसके लिए आपको किसी भी संपत्ति या कीमती वस्तु को गिरवी रखने की आवश्यकता नहीं है। बकरी पालन योजना में आवश्यक दस्तावेजों की बात करें तो आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, मूल निवास प्रमाण पत्र, जमीन संबंधी दस्तावेज और आय प्रमाण पत्र एवं बैंक खाता होना चाहिए।
बकरी पालन योजना का आवेदन कैसे करें तो सबसे पहले पहले आप अपने पास के पशु चिकित्सा केंद्र पर जाएं, वहां से बकरी पालन योजना में आवेदन करने के लिए आवेदन पत्र लें। उस आवेदन पत्र में उस आवेदन पत्र में मांगी गई जानकारी भरें। अब आवेदन पत्र के साथ ज़रूरी सभी दस्तावेजों की एक एक कॉपी लगाएं। फिर इस आवेदन पत्र को संबंधित दस्तावेजों के साथ पशु चिकित्सा केंद्र में जमा करवा दें। इसके बाद एक पशु चिकित्सक अधिकारी द्वारा आपकी ज़मीन और बकरी पालन के लिए निर्धारित स्थान की जांच की जाएगी। फिर एक निर्धारित प्रक्रिया के बाद ऋण की धनराशि आपके बैंक खाते में जमा कर दी जाएगी। इस सरल प्रक्रिया के जरिए आप राजस्थान बकरी पालन योजना के तहत 50 लाख रुपए तक का ऋण प्राप्त कर सकते हैं। यह ऋण राशि एक निर्धारित समय अवधि के लिए प्रदान की जाती है और राजस्थान सरकार द्वारा 50 प्रतिशत subsidy और हरियाणा सरकार द्वारा 90 परसेंट subsidy का भी प्रावधान किया गया है। तो मुझे उम्मीद है कि आज की इस वीडियो को देखकर आप अच्छे से समझ गए होंगे कि आपको कैसे बकरी पालन पर 50 लाख का लोन लेना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय किसान।